दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए हमारे साथ भारत के खूबसूरत जगहों के सफर पर। जो कोई भी यात्रा करना पसंद करता है वह जानता है कि भारत की सुंदरता इसकी विविधता में निहित है। हमारा देश विभिन्न और आकर्षक परिदृश्यों, संस्कृतियों, भाषाओं और स्वादिष्ट व्यंजनों का एक रोमांचक पिघलने वाला बर्तन है। कोई भी दो राज्य बिल्कुल एक जैसे नहीं होते हैं, जिससे यात्रा की योजना बनाना चुनौतीपूर्ण हो सकता है। आप सचमुच हर जगह जाना चाह सकते हैं। हालांकि यहाँ हमने भारत में घूमने के लिए सबसे खूबसूरत जगहों को सूचीबद्ध करके आपके काम को थोड़ा आसान कर दिया है। एक, पहलगाम, जम्मू और कश्मीर। जम्मू कश्मीर राज्य को सबसे सुंदर सुंदरियों से नवाजा गया है। राजनीतिक रूप से संवेदनशील होने के बावजूद इसे धरती पर स्वर्ग कहा जाता है, लेकिन यात्रा प्रेमियों को इसे देखने से नहीं रोकता है। हर कोना आपकी नजरों के लिए स्वर्ग है और ऐसी ही एक जगह है पहलगाम। इसे भारत का मिनी स्विट्जरलैंड के रूप में भी जाना जाता है। इस जगह में हरी भरी भूमि, मीठे पानी की नदियां और सभी के बीच ठंडी झीलें हैं, जहां बर्फ से ढके पहाड़ हैं। इतना ही नहीं, यह जगह विभिन्न साहसिक खेलों और जानवरों की सवारी के लिए भी जगह बनाती है। कैंपिंग के लिए शेषनाग झील एकदम सही जगह है। दो, चेरापूंजी मेघालय। धुंध भरी घाटियों और झागदार नदियों के ऊपर घूमते हुए बादलों के बीच मेघालय के मध्य में चेरापूंजी स्थित है। यह एक आश्चर्यजनक स्थान है क्योंकि पूरे वर्ष में केवल एक ही मौसम होता है, मानसून। चेरापूंजी का नाम Guinness book of world records में पृथ्वी पर सबसे अधिक नम स्थान के रूप में दर्ज है। लेकिन यह बाधित और यात्रा नहीं करता है क्योंकि दिलचस्प तथ्य यह है कि ज्यादातर रात में बारिश होती है। बारिश से दिन प्रतिदिन की गतिविधि वास्तव में बाधित नहीं होती है। जंगलों की चट्टानों से गिरते झरने एक ऐसा नजारा है जिसे देखने से चूक नहीं सकते। तीन, जैसलमेर। जैसलमेर के रेत के टीलों में सर्दियों की सुबह में एक रेगिस्तानी सफारी का दौरा, रेगिस्तानी शिविरों में संगीत और नृत्य कार्यक्रम और ऊंट की सवारी इस जगह को देश के बाकी हिस्सों से अद्वितीय और अलग बनाती है। राजस्थान में होने से विलासिता की भावना आती है और रॉयल्टी में रहने का एहसास होता है। उस रेत के क्षितिज पर सांवला सूर्यास्त एक ऐसा नजारा है जिसे कोई याद नहीं कर सकता। चार, कुफरी, हिमाचल प्रदेश। कुफरी शिमला के ऊपर एक छोटा सा हिल स्टेशन है। सुरम्य दृश्य के अलावा यह विशेष रूप से सभी बर्फ से ढके पहाड़ों से घिरी सर्दियों में प्रदान करता है। यह ट्रेकिंग और लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स के लिए प्रसिद्ध है। रोमांच चाहने वाले यात्रियों के पास खेल और गतिविधियों के लिए कई विकल्प हैं जिनमें वे भाग ले सकते हैं। इसका सुंदर वातावरण और शांत ताजा वातावरण सभी को आकर्षित करता है। इसे सही मायने में स्नो ऑफ पैराडाइज के नाम से जाना जाता है।
पाँच, केरल के बैकवाटर। केरल बैकवाटर खारे लैगून और अरब सागर तट के समानांतर झीलों की एक श्रृंखला है। यह खूबसूरत जगह नारियल के ताड़ रेखा वाले तटों और विविध वन्य जीवों के लिए चाय की लुढ़कती पहाड़ियाँ प्रदान करती है। यह अब तक की सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है जिसे आप कभी भी देखेंगे। यह स्थान वार्षिक सांप नौका दौड़ भी आयोजित करता है, जो स्थानीय लोगों और पर्यटकों के लिए मनोरंजन का एक बड़ा स्रोत है। हरे भरे परिदृश्य, विविध वन्य जीवन और घर और गाँव जो बैकवाटर की रेखा बनाते हैं, इन जल मार्गों के साथ एक यात्रा करते हैं। ऐसा लगता है कि यह किसी दूसरी दुनिया की यात्रा है। छह, हैवलॉक द्वीप, अंडमान और निकोबार। हैवलॉक द्वीप भारत के अंडमान द्वीप समूह का एक हिस्सा है। यह सुंदर डेस्कटॉप योग्य परिदृश्य सुंदर सफेद रेतीले समुद्र तटों, समृद्ध प्रवाल भित्तियों और हरे भरे जंगल के साथ एक प्राकृतिक स्वर्ग है। बारिश से भरे जंगलों की हरी छांव से घिरे खूबसूरत रेतीले समुद्र तटों वाला ये द्वीप नीला समुद्र में मस्ती और मस्ती का आनंद लेने के लिए सभी को आकर्षित करता है। यह एक, एक आदर्श छुट्टी गंतव्य है। यह द्वीप भारत का एकमात्र स्थान है जो स्कूबा डाइविंग प्रदान करता है। सात, केटी घाटी, तमिलनाडु। तमिलनाडु राज्य में स्थित केटी घाटी दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी घाटी है। घाटी से बड़े और नीले आसमान और पहाड़ों का शानदार नजारा दिखता है। नीलगिरी पर्वत या नीले पहाड़ पश्चिमी घाट के रूप में जानी जाने वाली एक बड़ी पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है। यह लंबी पैदल यात्रा पक्षी देखने और ट्रेकिंग के लिए सबसे अच्छी जगह है। इस क्षेत्र की एक और खूबसूरत घाटी कोडाइकनाल के पास स्थित हाथी घाटी है। आठ, फूलों की घाटी, उत्तराखंड। उत्तराखंड में फूलों की घाटी स्थानिक अल्पाइन फूलों, समृद्ध विविध वन्य जीवन और वनस्पतियों की विविधता के लिए जाना जाता है। जगह की लुभावनी प्राकृतिक सुंदरता आपको पूरी तरह से दूसरी दुनिया में ले जाती है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान का सौम्य परिदृश्य उत्तराखंड के पश्चिमी हिमालय में स्थित नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के उबड़ खाबड़ पहाड़ी जंगल का हिस्सा है। ये फूलों का ही एक बड़ा विशाल रंगीन समुद्र है। यह स्थान यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल भी है। नौ, कन्याकुमारी, तमिलनाडु। कन्याकुमारी भारत की मुख्य भूमि का सबसे दक्षिणी छोर है और सूर्यास्त और सूर्योदय के शानदार दृश्य के लिए सबसे लोकप्रिय है। यह स्थान तीन जल निकायों का मिलन बिंदु है, गंगा, हिंद महासागर और अरब सागर की खाड़ी, जो पूरी तरह से जगह को और खास बनाती है। शहर के समुद्र तट भी दुनिया के एकमात्र समुद्र तट है जहां आप सूर्योदय और सूर्यास्त दोनों का अनुभव कर सकते हैं। तमिलनाडु के इस खूबसूरत शहर के विभिन्न मंदिरों में हजारों तीर्थयात्री आते हैं और प्राचीन समुद्र तट बड़ी संख्या में आकर्षित होते हैं। दस, रोहतांग दर्रा, हिमाचल प्रदेश।
रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में लाहौल और स्पीति घाटी का प्रवेश द्वार पूरे कुल्लू क्षेत्र में सबसे शानदार स्थलों में से एक है। ये सुरम्य दर्रा मनाली से लगभग 51 किमी दूर मनाली केलांग राजमार्ग पर 39 80 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। ये पहाड़ी ढलान इतनी खूबसूरत है कि देश के कोने कोने से लोग स्कीइंग, आइस स्केटिंग, पैराग्लाइडिंग आदि साहसिक खेलों में हिस्सा लेने के लिए यहाँ आते हैं। रोहतांग दर्रा पर्यटकों के लिए अप्रैल से अक्टूबर तक खुला रहता है और इस राजमार्ग पर यात्रा करने की अनुमति भारतीय सेना द्वारा दी जाती है, जब वे बर्फ़ साफ़ करते हैं। इसमें बर्फीले पहाड़ों और घाटियों के अलावा विभिन्न आकर्षण हैं, मंदिर, जलप्रपात और अभयारण्य।